टेक्नोलॉजी से बदलाव। पुराना विचार कि इंफॉर्मेशन is power बदल रहा है और अब यह माना जाने लगा है कि sharing information is power. Software बनाने वाली बड़ी कंपनी सैप के ऑनलाइन कम्युनिटी में दो मिलियन से ज़्यादा कस्टमर्स, पार्टनर्स और दूसरे लोग हैं। साल में एक बार 100 लोगों को प्रोडक्ट डेवलपमेंट में अपना योगदान देने के लिए चुना जाता है। The Gents Place Barber Shop, Frisco, TX ने फेसबुक पर एड्स चलाकर नए कस्टमर्स को मुफ्त कट, शैम्पू और हॉट टॉवेल ट्रीटमेंट देकर 5000 क्लाइंट्स बनाए। बस इसके बदले उन्हें अपना नाम, फोन नंबर, ईमेल एड्रेस और पसंदीदा सोशल नेटवर्क देना था। प्रत्येक कस्टमर को जोड़ने में उनका औसत Marketing कॉस्ट दस डॉलर तेरह सेंट था, जो उन्हें दोबारा खरीदारी से आसानी से मिल जाता है। यहाँ तक कि टेक्नोलॉजी से ट्रेडिशनल Marketing काम भी बहुत प्रभावित हुए हैं। सेल्स फोर्स की कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए दवा बनाने वाली कंपनी ने अपनी पूरी सेल्स टीम को आईपैड्स देने का फैसला किया। हालांकि कंपनी के पास पहले ही बढ़िया customer relationship management CRM software था, फिर भी उसे सही समय पर सही डेटा डालने के लिए सेल्स रेप्स पर निर्भर रहना पड़ता था, जो अक्सर नहीं हो पाता था। लेकिन आईपैड्स के साथ sales team real time data दर्ज कर सकती है, जिससे डेटा की गुणवत्ता बढ़ती है और दूसरे कामों के लिए समय बच जाता है। ग्लोबलाइजेशन दुनिया एक छोटी जगह बन गई है। नई ट्रांसपोर्टेशन, शिपिंग और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से हमें पूरी दुनिया को जानना, घूमना और कहीं भी खरीदना बेचना आसान हो गया है। 2025 तक इमर्जिंग मार्केट्स में सालाना खपत कंजम्पशन 30 डॉलर ट्रिलियन हो जाएगी और यह ग्लोबल जीडीपी के विकास में 70 परसेंट से ज्यादा योगदान देगी। चौंकाने वाले छप्पन प्रतिशत ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विसेज के खर्च के 2050 तक इमर्जिंग मार्केट से होने का अनुमान है, जबकि यह संख्या 2010 में केवल 18 परसेंट थी। डेवलपिंग मार्केट्स जैसे भारत और इजिप्ट में जनसंख्या के हिसाब से ज्यादातर लोग 25 साल से कम उम्र के हैं। मिडिल क्लास यानी 3000 डॉलर से ज्यादा सालाना कमाने वाले के विकास के मामले में फिलीपींस, चाइना और पेरू सबसे तेजी से बढ़ने वाले देश हैं। ग्लोबलाइजेशन ने देशों को ज्यादा मल्टीकल्चरल बनाया है। यूएस में माइनॉरिटीज के पास काफी आर्थिक ताकत है और उनकी परचेसिंग पावर आम लोगों के मुकाबले तेजी से बढ़ रही है। यूनिवर्सिटी ऑफ जॉर्जिया के टेरी कॉलेज ऑफ बिजनेस की माइनॉरिटी बाइंग रिपोर्ट के अनुसार यूएस में racial minorities, African Americans, Asians और नेटिव अमेरिकन्स की कुल परचेसिंग पावर 2010 में 1.6 ट्रिलियन से बढ़कर 2015 में 2.1 ट्रिलियन होने का अनुमान है, जो देश के कुल का 15 परसेंट है। यूएस के हिस्पैनिक्स की परचेसिंग पावर 2010 में एक डॉलर ट्रिलियन से बढ़कर 2015 में 1.5 ट्रिलियन हो जाएगी, जो करीब देश के कुल का 11 परसेंट है। एक सर्वे से पता चला कि सत्तासी परसेंट कंपनीज अपने मल्टीकल्चरल मीडिया बजट्स बढ़ाने या बनाए रखने की योजना बना रही हैं।
ग्लोबलाइजेशन से इनोवेशन और प्रोडक्ट डेवलपमेंट भी बदलते हैं, क्योंकि कंपनीज एक देश से विचार और सीख लेकर उन्हें दूसरे देश में इस्तेमाल करती हैं। कई साल तक चाइनीज मार्केट में अपने प्रीमियम अल्ट्रासाउंड स्कैनर्स के साथ सफलता न मिलने के बाद जीई ने एक पोर्टेबल अल्ट्रालो कॉस्ट वर्जन बनाई जिसमें बाकी सुविधाएं छोड़कर चीनी बाजार की खास जरूरतों को पूरा किया जाता था। बाद में वह इस प्रोडक्ट को पूरी डेवलप्ड दुनिया में एम्बुलेंसेस और ऑपरेटिंग रूम्स, जहां पुराने मॉडल्स बहुत बड़े थे, में बेचने में सफल रही। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी गरीबी, प्रदूषण, पानी की कमी, क्लाइमेट चेंज, युद्ध और वेल्थ कंसंट्रेशन के कारण सबका ध्यान जरूरी है। प्राइवेट सेक्टर कुछ जिम्मेदारी दिखाते हुए रहने की स्थिति बेहतर करने के लिए काम कर रहा है और दुनिया भर की फर्म्स ने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का महत्व बढ़ा दिया है। Marketing पर समाज का असर। क्योंकि Marketing का असर पूरे समाज पर होता है, मार्केटर्स को अपने काम के एथिकल, एनवायरमेंटल, लीगल और सोशल पहलू पर विचार करना होता है। Marketing insight getting to marketing तीन दशमलव शून्य इंच में बताया गया है कि इसे करने के लिए कंपनीज को कैसे बदलना होगा। इस तरह एक ऑर्गेनाइजेशन का काम यह तय करना होता है कि वो टारगेट मार्केट्स की नीड्स, वांट्स और इंटरेस्ट्स को जाने और उन्हें कॉम्पिटिटर्स के मुकाबले ज़्यादा अच्छे से और कुशलता से पूरा करे और साथ ही कंज्यूमर्स और समाज की लंबे समय तक अच्छी स्थिति को बरकरार रखने या उसे बेहतर करने का काम करे। Marketing तीन दशमलव शून्य तक पहुंचना। फिलिप, हर्मावन और इवान मानते हैं कि आज के कस्टमर्स चाहते हैं कि मार्केटर्स उन्हें एक पूरे इंसान के तौर पर देखें और यह समझें कि उनकी ज़रूरतें कंज्यूमरिज्म या उपभोक्तावाद से भी आगे तक जाती हैं। इसलिए सफल Marketing को उसके ह्यूमन या इमोशनल एलिमेंट अलग बनाते हैं। इन लेखकों के अनुसार सोच का तीसरा दौर, जो वैल्यूज या मूल्यों से चलता है और जिसे Marketing तीन दशमलव शून्य कहा जाता है, हमें प्रोडक्ट सेंट्रिक और कंज्यूमर सेंट्रिक मॉडल से आगे ले गया है। इसके तीन अहम चलन हैं: कस्टमर द्वारा ज्यादा हिस्सेदारी और कोलैबोरेटिव Marketing, ग्लोबलाइजेशन और क्रिएटिव सोसाइटी का उभार। हम लगातार होने वाले टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट के साथ रहते हैं। सस्ता इंटरनेट, सस्ते कंप्यूटर्स और mobile phones, open source services और सिस्टम्स, एक्सप्रेसिव और कोलैबोरेटिव सोशल मीडिया जैसे फेसबुक और विकीपीडिया ने मार्केटर्स के काम करने और कंज्यूमर्स के साथ बातचीत करने का तरीका बदल दिया है। कल्चरली रेलेवेंट ब्रांड्स का दूर तक असर हो सकता है। उदाहरण के लिए, एक कल्चरल ब्रांड खुद को किसी ऐसे ग्लोबल ब्रांड के नेशनल या लोकल अल्टरनेटिव के तौर पर दिखा सकता है जिसके एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड्स कमजोर हों। विकसित अर्थव्यवस्थाओं की बुनियाद तेजी से क्रिएटिव लोग बन रहे हैं।
Marketing अब कंपनीज को कॉरपोरेट कल्चर, विजन और मिशन में Marketing वैल्यूज शामिल करके क्रिएटिविटी और स्पिरिचुअलिटी या आध्यात्मिकता का सहारा लेने में मदद कर सकती है। इन लेखकों का मानना है कि Marketing का भविष्य हॉरिजॉन्टल होगा, कंज्यूमर टू कंज्यूमर। उन्हें लगता है कि हाल के इकोनॉमिक डाउनटर्न ने बाजार में भरोसा नहीं बढ़ाया है और प्रोडक्ट चुनते समय कस्टमर्स अब विश्वसनीय सलाह और जानकारी के लिए एक दूसरे की ओर ज्यादा देख रहे हैं। जैसे जैसे गुड्स ज्यादा कमोडिटाइज्ड बन रहे हैं और कंज्यूमर्स ज्यादा सोशली कॉन्शियस हो रहे हैं, द बॉडी शॉप, टिम्बरलैंड और पैटागोनिया जैसी कुछ कंपनीज अपने आप को कॉम्पिटिटर्स से अलग दिखाने, कंज्यूमर प्रेफरेंस बनाने और काफी ज्यादा सेल्स और मुनाफा कमाने के लिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपना रही हैं। काफी हद तक बदला हुआ मार्केट प्लेस। इन तीन ताकतों, टेक्नोलॉजी, ग्लोबलाइजेशन और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ने मार्केट प्लेस को नाटकीय रूप से बदल दिया है, जिससे कंज्यूमर्स और कंपनीज को नई क्षमताएं मिली हैं। मार्केट प्लेस चैनल स्ट्रक्चर में बदलाव और बढ़े हुए कंपटीशन से भी बदल रहा है। कंज्यूमर्स की नई क्षमताएं। सोशल मीडिया दुनिया भर में एक बहुत तेज घटना है। जर्मनी में पैंसठ साल से ज्यादा उम्र के इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले कंज्यूमर्स का प्रतिशत 2011 से 2012 के बीच 24 परसेंट से बढ़कर 33 परसेंट हो गया। इनमें से ज्यादातर किसी सोशल मीडिया सर्विस से जुड़े हुए थे। वायरलेस तरीके से वेब ब्राउज करने वाले जर्मन्स की संख्या 2012 में बढ़कर 29 मिलियन हो गई और 2016 में इसके 60 मिलियन तक पहुंचने का अनुमान था। 2012 में 10 परसेंट से ज्यादा जर्मन्स इंटरनेट इस्तेमाल करने के लिए टैबलेट्स का प्रयोग कर रहे थे। 2012 में हुए सर्वे में लगभग दो तिहाई जर्मन कंपनीज ने बताया कि उन्हें social media activities, Facebook, Twitter, social media news rooms, customer feedback communities से अच्छा फायदा मिला है। लेकिन एम्पावरमेंट सिर्फ टेक्नोलॉजी तक सीमित नहीं है। कंज्यूमर्स किसी दूसरे ब्रांड पर जा सकते हैं अगर उन्हें लगे कि उनके साथ सही व्यवहार नहीं हो रहा है या उन्हें वो पसंद नहीं आ रहा है जो वो देख रहे हैं, जैसा कि प्रोग्रेसिव इंश्योरेंस ने जाना। New consumer capabilities. Consumers internet को एक पावरफुल इंफॉर्मेशन और परचेसिंग एड की तरह यूज कर सकते हैं। सर्च, कम्युनिकेट और ऑन द मूव भी परचेस कर सकते हैं। सोशल मीडिया को टैप करके ओपिनियंस शेयर कर सकते हैं और लॉयल्टी एक्सप्रेस कर सकते हैं। कंपनीज के साथ एक्टिवली इंटरैक्ट कर सकते हैं। Marketing को रिजेक्ट कर सकते हैं अगर वह इनएप्रोप्रिएट लगे। Expanded information, communication and mobility customers को बेहतर चॉइसेस बनाने में मदद करते हैं। वे अपनी प्रेफरेंसेस और ओपिनियंस पूरी दुनिया के साथ शेयर कर सकते हैं। टेबल एक दशमलव दो कुछ न्यू कंज्यूमर कैपेबिलिटीज को समराइज करता है। कंज्यूमर्स इंटरनेट को एक पावरफुल इंफॉर्मेशन और परचेसिंग एड की तरह यूज कर सकते हैं।
घर, ऑफिस या मोबाइल फोन से वे प्रोडक्ट प्राइसेस और फीचर्स कंपेयर कर सकते हैं, यूजर रिव्यूज पढ़ सकते हैं और दुनिया में कहीं से भी 24 hours a day, seven days a week online goods order कर सकते हैं। इससे लोकल ऑफरिंग से ज़्यादा वैरायटी मिलती है और प्राइस सेविंग्स होती है। वे शोरूमिंग भी कर सकते हैं। स्टोर्स में प्रोडक्ट्स कंपेयर करना लेकिन ऑनलाइन बाय करना। कंज्यूमर सर्च, कम्युनिकेट और परचेस ऑन द मूव कर सकते हैं। कंज्यूमर्स ज़्यादा से ज़्यादा अपने डेली लाइव्स में स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स यूज कर रहे हैं। एक स्टडी में पता चला कि ज़्यादातर यूरोपियन स्मार्टफोन ओनर्स अपने डिवाइसेस प्रोडक्ट्स रिसर्च करने, परचेसेस बनाने के लिए यूज करते हैं। कंज्यूमर्स सोशल मीडिया को टैप करके ओपिनियंस शेयर, लॉयल्टी एक्सप्रेस कर सकते हैं। Facebook, Flickr, Wikipedia और YouTube जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पर्सनल कनेक्शंस और यूजर जनरेटेड कंटेंट बहुत पॉपुलर है। डॉगस्टर, डॉग लवर्स के लिए, ट्रिपएडवाइजर, ट्रैवलर्स के लिए, मोटरस, बाइकर्स के लिए साइट्स कंज्यूमर्स को कॉमन इंटरेस्ट के साथ कनेक्ट करते हैं। कंज्यूमर्स कंपनी साथ एक्टिवली इंटरैक्ट कर सकते हैं। कंज्यूमर्स अपनी फेवरेट कंपनीज को वर्कशॉप्स की तरह देखते हैं, जहां से वे अपने पसंद की ऑफरिंग्स चूज कर सकते हैं। लिस्ट्स को ऑप्ट इन या ऑप्ट आउट करके वे Marketing और sales related communications, discounts, coupons और अदर स्पेशल डील्स रिसीव कर सकते हैं। स्मार्टफोन्स के साथ वे बारकोड्स और QR, quick response code scan करके किसी ब्रांड की वेबसाइट और अदर इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं। कंज्यूमर्स Marketing रिजेक्ट कर सकते हैं अगर वह इनएप्रोप्रिएट लगे। कुछ कस्टमर्स को प्रोडक्ट्स में कम डिफरेंस दिखता है और वो ब्रांड लॉयल्टी भी कम फील करते हैं। कुछ प्राइस और क्वालिटी को लेकर ज्यादा सेंसिटिव हो सकते हैं। एक सर्वे में ऑलमोस्ट टू थर्ड्स ऑफ कंज्यूमर्स ने कहा कि एडवर्टाइजिंग डिसलाइक, इसलिए कंज्यूमर्स अनडिजायर्ड Marketing के बारे में लेस टॉलरेंट हो सकते हैं। वे ऑनलाइन मैसेजेस को स्क्रीन आउट करना, डीवीआर से कमर्शियल स्किप करना और मेल या फोन पर Marketing अपील्स अवॉइड करना चुन सकते हैं। New company capabilities. Globalization, social responsibility और टेक्नोलॉजी ने कंपनीज को कोप करने और रिस्पॉन्ड करने के लिए न्यू कैपेबिलिटीज भी दी हैं। टेबल एक दशमलव तीन। कंपनीज इंटरनेट को एक पावरफुल इंफॉर्मेशन और सेल्स चैनल की तरह यूज कर सकते हैं, इंडिविजुअली डिफरेंशिएटेड गुड्स के लिए भी। एक वेबसाइट प्रोडक्ट्स और services, history, business philosophy, job opportunities और कंज्यूमर्स को इंटरेस्ट करने वाली other information list. Companies markets, customers, prospects और कॉम्पिटिटर्स के बारे में ज़्यादा डिटेल्ड इंफॉर्मेशन कलेक्ट हैं। कस्टमर्स तक सोशल मीडिया, मोबाइल Marketing के जरिए quickly and efficiently reach, targeted ads, coupons, information भेजकर। Purchasing, recruiting, training और इंटरनल एंड एक्सटर्नल कम्युनिकेशंस को इम्प्रूव कर सकते हैं। कॉस्ट एफिशिएंसी इंप्रूव कर सकते हैं।